नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Chandan Poddar और आज की business news में हम बात करेंगे Ford Motors की, जिसने अनाउंसमेंट किया है कि वो India में अपने operations बंद कर रहा है। और साथ-साथ हम करेंगे आज deep analysis of Indian automobile industry. तो पूरी वीडियो बड़े ध्यान से जरूर देखिएगा। रिसेंटली यूएस की auto firm Ford ने ये अनाउंस किया कि वो India से अपनी मैन्युफैक्चरिंग जो है व्हीकल्स की ख़त्म करेगा और बाय सितंबर 22 वो India से पूरे के पूरे operations जो है ख़त्म कर देगा। तब तक जो एग्जिस्टिंग डीलर्स हैं उनके पास जितना भी स्टॉक पड़ा हुआ है वो क्लियर कर दिया जाएगा। दो उसके बाद वो इंजन मैन्युफैक्चरिंग जो है वो स्टार्ट रख सकता है India के अंदर, लेकिन ओवरऑल जो है सेल्स ऑपरेशन उसके बंद हो जाएंगे और ये सारे मॉडल्स के लिए होगा, कोई स्पेसिफिक मॉडल्स के लिए नहीं होगा। और उसने अपना ये जो प्लान बताया उस हिसाब से गुजरात प्लांट जो है क्वार्टर फोर ऑफ 2021 और चेन्नई प्लांट जो है क्वार्टर टू ऑफ 2022 तक उसका शटडाउन हो जाएगा। पिछले पांच सालों के अंदर ये फोर्थ यूएस auto firm होगी जो India को एग्जिट करेगी। अगर मैं बात करूं तो जनरल मोटर्स ने दिसंबर 2017 में, हार्ले डेविडसन ने सितंबर 2020 में, यूएम मोटरसाइकिल्स ने अक्टूबर 2019 में और अब Ford Motors जो कि सितंबर 22 तक प्लान कर रही है कि वो India एग्जिट कर देगी। फोर्ड India के इस डिसीजन से लगभग 5000 एम्प्लॉइज जो हैं उनके ऊपर खतरा मंडरा रहा है जो कि इनके प्लांट्स में काम करते थे। अब एक चीज यहां पर आपको समझने की जरूरत है कि क्या ये India की पॉलिसी की वजह से हो रहा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, फोर्ड India की अपनी एक खुद की स्ट्रैटेजी है, आ, वो पूरे के पूरे बिजनेस को रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं और ऐसे जितने भी सेगमेंट्स हैं जहां पर उनका प्रॉफिट बहुत ज़्यादा लो है उन मार्केट्स को वो एग्जिट कर रहे हैं। और इसी के चलते उन्होंने इस साल जनवरी 2021 में ब्राज़ील से भी एग्जिट किया था और अब वो India से एग्जिट कर रहे हैं। अगर आप देखें फोर्ड India के शेयर प्राइस पे इसकी वजह से कितना फर्क पड़ा है, तो that is just the point five percent, मतलब उसका India में इतना मेजर मार्केट था ही नहीं आ, कि वो बहुत बड़ा सेगमेंट यहाँ पर टारगेट कर रहे हैं। माना जा रहा है कि फोर्ड की की एग्जिट के पीछे जो मेन रीजन है वो ये है कि जो जापानीज कंपनी और कोरियन कंपनी से उन्हें कंपटीशन मिल रहा है वो उसे फेस नहीं कर पा रहे हैं, उनके खुद के भी कुछ इंटरनल ऑपरेशनल इश्यूज हैं। देखिए, इस चीज़ को समझना वैसे भी पड़ेगा कि यूएस जो है कभी भी कंपटीशन में सर्वाइव नहीं कर पाया है। जी हाँ, इस चीज़ को समझिए कैसे, मैं आपको बताता हूँ। चाहे यूएस चाइना की वॉर रही हो कि जहाँ चाइना ने बहुत सस्ते प्राइसेस प्रोडक्ट्स जो हैं यूएस में अवेलेबल करवाना शुरू किया तो उन्होंने चाइना पे बैन लगा दिया, हुआवी के सीईओ को अरेस्ट करवा दिया। जहाँ पे भी कंपटीशन की बात आती है ना, हमेशा वहां से आप देखेंगे यूएस फर्म्स एग्जिट करती हैं। They believe in innovation, वो हमेशा जो है उस नई चीज़ को लाना पसंद करते हैं, चाहे वो एप्पल आप देखें।
चाहे आप फेसबुक देखें, और जहां उन्हें लगता है कि अब कंपटीशन होता जा रहा है एग्जिटेड, क्योंकि नए प्रोडक्ट को लाके उसमें जो सुपर एबनॉर्मल प्रॉफिट्स कमाने का मजा है वो ऑब्वियसली कभी भी कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट्स के अंदर नहीं हो सकता। या आप कह सकते हैं कि यूएस का एक बिजनेस करने का तरीका है, यूएस की फर्म्स का बिजनेस करने का तरीका, और ये हमें रिपीटेडली देखने को मिलता भी है। अगर आप किसी भी सेगमेंट में कहें जाए, मैं ये नहीं कहूँगा होलसेल फिलोसफी है, but to a greater extent आप इस चीज़ को नोट कर सकते हैं। मीनवाइल वर्कर्स के लिए एक बहुत अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ आई कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जो है एक अनाउंसमेंट किया है कि जो फोर्ड का चेन्नई बेस्ड प्लांट है वो जो है दूसरी कंपनीज के साथ नेगोशिएशन कर रही है कि कोई जो है उस प्लांट को टेक ओवर कर ले, क्योंकि इस समय India के अंदर बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज जो है वो अपना प्लांट लगाना चाहती है और जो तमिलनाडु का प्लांट है फोर्ड India का वो बहुत बहुत लोकेशन वाइज जो है, ज्योग्राफिकल लोकेशन वाइज उसे बहुत अच्छा माना जाता है। वहाँ पर एक BMW का प्लांट है और दूसरा इनका फोर्ड India का है, और वहाँ से जो है एक्सपोर्ट्स करने में बहुत आसानी होती है और plus throughout south India का जो टारगेट है और इवन नॉर्थ India तक जो है आप ईजिली अपने गुड्स को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। तो लोकेशन वाइज बहुत अच्छा होने की वजह से माना जा रहा है कि कोई ना कोई कंपनी जो है उसको टेक ओवर कर लेगी। तो ये तो राम कहानी थी पूरी की पूरी फोर्ड India को लेके। अब आते हैं India की Automobile industry को अगर थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करें, प्रेजेंट सिचुएशन क्या चल रही है। देखिए, बड़े सरल अक्षरों के अंदर बिजनेस स्टैंडर्ड में छपा है, उसको मैं आपको बता रहा हूँ। जनवरी 2018 के अंदर अगर हिंदुस्तान में 100 टू व्हीलर्स बिकते थे और 100 पैसेंजर व्हीकल्स बिकते थे, मतलब कार्स को मानिए, तो जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है, ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर मतलब मारुति कंपनी, Hyundai हो गया, टाटा हो गया, तो उनके हिसाब से जो है जुलाई 2021 के अंदर उन्होंने टू व्हीलर्स के केस में अगर हम बात करें तो 83 जो है मैन्युफैक्चर की सेल हुई उनकी, और पैसेंजर व्हीकल्स में अगर 100 थे जनवरी 2018 में तो जुलाई 2021 में ये 93 रहा। ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इन्हें मैन्युफैक्चर करते हैं। लेकिन यहाँ एक चीज़ समझनी होगी कि इसका सबसे बड़ा मेन रीज़न कि इन लोगों की जो प्रोडक्शन कम है या सेल्स कम है वो ये है कि चिप शॉर्टेजेस बहुत चल रही है, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं मोस्ट ऑफ द कंपनीज जो है अपने प्रोडक्शन प्लांट के अंदर प्रोडक्शन कम कर रही हैं। मेजर कंपनीज ने 25 से 50% तक जो है अपना प्रोडक्शन कटआउट किया हुआ है। तो उसके बाद अगर ये 83 93 चल रहा है तो it's not a big deal at all. और दूसरी तरफ अगर हम रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस बेस के डेटा को देखें, जहां पर भी आप व्हीकल लेते हैं तो आपका जो आरटीओ में वो रजिस्टर होता है जब आपको नंबर प्लेट मिलती है, उसके बेसिस पे अगर देखें तो अगर 100 टू व्हीलर्स बिक रहे थे जनवरी 2018 में तो वो घट के अब अगस्त 2021 में 78 रह गए हैं। और अगर पैसेंजर व्हीकल्स की बात करें, अगर वो जनवरी 2018 में 100 बिक रहे थे तो अगस्त 2021 में वो 102 हो गए। अगेन मैं आपको बताना चाह रहा हूं, अगर आप देखें रीजनल ट्रांसपोर्ट के बेसिस पे तो पैसेंजर व्हीकल्स की सेल जो है उसमें इंक्रीमेंट आया है। और ये अभी भी अगर आप किसी भी कंपनी का कोई भी व्हीकल लेने जा रहे हैं पैसेंजर व्हीकल्स में, कम से कम तीन महीने की वेटिंग उसमें चल रही है because of chip shortages. और कुछ तो ऐसे व्हीकल्स हैं जिनमें वे, जो वेटिंग है वो बारह महीने तक जो है वो जा चुकी है। तो India में आने वाले टाइम में जो सेगमेंट ये पूरा का पूरा ऑटोमोबाइल का, इसका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। उसके पीछे और चीजें मैं आपके सामने रखता हूँ।
बिजनेस स्टैंडर्ड में ये न्यूज़ छपी है, एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल ने जो है अपना नाम लिए बिना अब ये बताया है कि तेरह इन्वेस्टमेंट कंपनीज जो है India के साथ टॉकिंग टर्म्स में है जो India में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जिसमें Tesla, Kinetic Energy, Ola, Skoda, लगभग 4.4 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट जो है आने वाले वक्त में आ सकती है। पिछले छह सालों में हिंदुस्तान के अंदर 35 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट जो है Automobile sector के अंदर देखने को मिला है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान में 1000 लोगों पे मात्र 32 गाड़ियां आज के टाइम पर हैं। लेकिन अगर आप यही बात करते हैं यूएसए की, यूके की, तो जो डेटा इंटरनेट पे अवेलेबल है उसके हिसाब से यूके में हर 1000 व्यक्तियों पे 519 गाड़ियां और यूएसए के अंदर ये लगभग 797 कार्स अवेलेबल हैं। तो और India के अंदर जिस हिसाब से यंग पॉपुलेशन है, मोबिलिटी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जिस तरीके से यहाँ पर प्रोडक्शन हब बनाने की कोशिश की जा रही है, माना जा रहा है कि ये सेक्टर बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रो अप करेगा। अभी नितिन गडकरी जी ने एक अपने इवेंट के अंदर जो कि अगस्त के लास्ट वीक में हुआ था, उसमें ये कहा कि देखिए India का जो जीडीपी है उसके अंदर Automobile sector का जो कंट्रीब्यूशन है वो 7.1 परसेंट है और मैन्युफैक्चरिंग में अगर हम टोटल बात करें तो लगभग वो 49 परसेंट आता है और इसका जो लगभग टर्नओवर है वो है 7.45 लाख करोड़ का। ये प्रेजेंट सिचुएशन है। गवर्नमेंट जो है प्लान कर रही है कि जो मैन्युफैक्चरिंग है ऑटो की, इसका 7.1 परसेंट से कंट्रीब्यूशन बढ़ा के 12 परसेंट ऑफ जीडीपी जो है लाया जाए। और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की अगर बात करें तो जो आज ये सैंतीस मिलियन लोगों को डायरेक्ट इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट देता है उसको बढ़ा करके जो है 50 मिलियन पे लाया जाए। तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है और India के अंदर एक इंडिपेंडेंट रिपोर्ट का कहना है कि 118 बिलियन डॉलर की आज के टाइम पे Automobile industry है, जो कि एक्सपेक्टेड है कि 300 बिलियन डॉलर की 2026 तक पहुंच जाएगी। तो फोर्ड India का जो एग्जिट है वो पूरा का पूरा इंटरनल है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि हिंदुस्तान का बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है। अब मैं बात करूं, देखिए कहां एक सबसे बड़ा बूम देखने को मिल रहा है। पेरिस एग्रीमेंट के हिसाब से 2030 तक आपको कार्बन एमिशंस जो है वो बहुत कम करने और उसमें कार्स को आपको इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स पे लाना पड़ेगा। India की अगर आप बात करें, मेजर प्लेयर इस समय मारुति सुजुकी है, जो कि 2025 से पहले कोई भी ई व्हीकल India में लॉन्च नहीं करेगी। लेकिन जिस हिसाब से गवर्नमेंट्स टाई अप कर रही है, इंसेंटिव्स दे रही हैं, उस हिसाब से ई व्हीकल्स का जो एक्सेप्टेंस है बहुत ज़बरदस्त तरीके से बढ़ा है। अभी ई नेक्सन जो है टाटा मोटर्स की, उसने बोला है कि उसके 2000 ऑर्डर्स पर मंथ जो है आने शुरू हो गए हैं और 1000 से ज़्यादा यूनिट्स उसने अगस्त 2021 में बेची। अगेन यहाँ पे चिप शॉर्टेज है, अदरवाइज वो बहुत ज़्यादा भी हो सकते हैं। टाटा मोटर्स की अगर बात करें तो एक बिलियन डॉलर जो है वो अभी रेज करने की प्लानिंग में है और उनके ई बिजनेस जो कि अभी एकदम स्टार्टिंग फेज में सेवन बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन वो रख रहा है और ऑलरेडी इस कंपनी के दो ई व्हीकल जो है India के अंदर आ चुके हैं। अगर आप बात करें गवर्नमेंट की सब्सिडीज पे, तो अभी अगर मैं बात करूं जैसे टाटा TVS का आई क्यूब स्कूटर आता है, डेढ़ लाख के स्कूटर पे लगभग चालीस हजार रुपए की सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही है और ई व्हीकल्स पे लगभग ढाई से तीन लाख, चार चार लाख रुपए तक की सब्सिडी जो है गवर्नमेंट दे रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो companies as well as government जो चार्जिंग स्टेशन है उनको बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्सपेंड करने की बात चल रही है और बहुत जल्दी ये रूल आने वाला है कि जितने भी थ्री स्टार्स या उससे ऊपर कैटेगरी के होटल्स होंगे उनको मिनिमम दो चार्जिंग स्टेशन जो है लगाने पड़ेंगे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर अगर आप बात करें तो एक से डेढ़ साल में ही बहुत ज़बरदस्त बूस्टअप चार्जिंग को लेकर देखने को मिलने वाला है। Hyundai की बात करें, क्योंकि Hyundai और मारुति India में एट प्रेजेंट 60% से ज़्यादा मार्केट शेयर जो है Automobile sector का लेके बैठी हुई है पेट्रोल डीजल के अंदर। Hyundai की जो कोना है उसने, जो कि ई व्हीकल है, उसने सिर्फ सेवन यूनिट सेल करी जून 2021 में। मतलब अगर आप पूरे के पूरे एनालिसिस को देखें तो सबसे स्ट्रॉन्ग कंपनी जो निकल के आ रही है वो सिर्फ टाटा मोटर्स है, just because of e vehicles. Government की भी अभी एक लेटेस्ट न्यूज आई थी जो तीन दिन पहले मैंने आपको बताई थी, 3.5 बिलियन डॉलर के इंसेंटिव जो है इस इंडस्ट्री को देने वाली है थ्रू वेरियस स्कीम्स, और अगर वो सक्सेसफुल रहता है तो वो 8 बिलियन डॉलर तक भी पहुंच सकता है। तो all together there is a very bright future of this particular segment in India and specifically from investment point of view. Do your own analysis, but my personal recommendation is Tata Motors. दो आज आपको वो कैसे भी लीड करता हुआ दिख रहा हूं, लेकिन what I feel, what I personally believe, this share will touch the 10,000 before Maruti Suzuki in upcoming future. You can invest into this share by doing your own analysis. So this was the analysis for today. Hopefully आपको बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में इसके बारे में जरूर लिखिएगा। PPT आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। Do subscribe this channel for all the latest business news updates. जय श्री श्याम।